सिद्ध योग में आपका स्वागत है। हम आप सबके लिए ऑनलाइन योग कक्षाएं आयोजित कर रहे हैं जो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध हैं। हम प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक बारह अंग्रेजी और चार हिंदी की कक्षाओं के साथ आपके लिए उपस्थित हैं, ताकि आपको प्रत्येक दिन सही समय पर योग का अभ्यास करने में सुविधा हो। ये दो सप्ताह एक ऐसा समय है जिसमें आप शामिल होकर अपने जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन का अनुभव कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल मुफ्त में।
दोस्तों, क्या आपके शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी रहती है? आप बहुत ज़्यादा लो फील करते हैं, आपकी बॉडी के अंदर एनर्जी लेवल बहुत ज़्यादा डाउन रहता है और आप अपनी ओवरऑल बॉडी की स्ट्रेंथ को बढ़ाना चाहते हैं जिससे कि आप फ्रेश और एनर्जेटिक फील करें। साथ ही साथ आपके हिप जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा कम है, आपके शोल्डर्स की स्ट्रेंथ और फ्लेक्सिबिलिटी कम है, आपके हाथों की स्ट्रेंथ कम है। आप अपनी कोर की स्ट्रेंथ को बढ़ाना चाहते हैं, अपनी कोर मसल्स को टोन करना चाहते हैं। साथ ही साथ आपको स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन की समस्या है जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा सोचते हैं, आप किसी भी चीज़ पर फोकस नहीं कर पाते हैं, आपका कंसंट्रेशन बहुत कम होता जा रहा है। तो दोस्तों, आज के अभ्यास में हम आपको एक ऐसे आसन के अभ्यास के बारे में बताएंगे जिसका अभ्यास करके आप अपनी इन सारी समस्याओं को दूर कर पाएंगे और साथ ही साथ इस आसन के लगातार अभ्यास से आपको और भी कई सारे चमत्कारिक लाभ मिलेंगे जिनके बारे में हम आपको इस आसन के अभ्यास के दौरान बताएंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम है अतुल मिश्रा और siddhi yoga में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग चलते हैं अपने एक हस्त भुजासन यानी कि वन-लेग्ड इंसेक्ट पोज़ के अभ्यास की तरफ और आप लोगों को इस आसन के अभ्यास के बारे में थोड़ी और जानकारी देते हैं जो कि बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, ये जो आसन है ये एक एडवांस लेवल का आसन है, एडवांस कैटेगरी का आसन है और ये एक आर्म बैलेंसिंग पोज भी है और साथ ही साथ ये एक हिप ओपनिंग पोज भी है और ये बैठकर करने वाले आसनों की और बैलेंसिंग आसनों की कैटेगरी में आता है और साथ ही साथ ये आपकी कोर स्ट्रेंथनिंग पोजेस की कैटेगरी में भी आता है। और अगर कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की बात करें तो आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको आपके हिप से रिलेटेड कोई इंजरी है, आपको आपके रिस्ट जॉइंट या शोल्डर जॉइंट से रिलेटेड कोई इंजरी है, आपको बैक में पेन है या बैक से रिलेटेड कोई और समस्या है, अगर आपके पेट पर हाल ही में कोई सर्जरी हुई है तो आपको जो है इस आसन का अभ्यास नहीं करना है। अब चलते हैं अपने आसन के अभ्यास की और सबसे पहले जान लेते हैं कि इस आसन के अभ्यास के पहले आपको कौन-कौन से प्री आसनास की प्रैक्टिस करनी है। तो दोस्तों, अगर बात करें प्री आसनास की तो कुछ प्री आसनास आपको प्रैक्टिस करने हैं इस आसन के अभ्यास को करने से पहले, जो कि आपके हिप की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने में और आपके हैंड्स और कोर की स्ट्रेंथ को बढ़ाने में हेल्प करेंगे। ठीक है, तो चलिए देखिए, सबसे पहले हम लोग को प्रैक्टिस करनी है अपने दंडासन की इस तरीके से। तो आप सभी लोग दंडासन में अच्छे से अगर बैठ पा रहे हैं तो आप इस आसन को करने के लिए तैयार हैं, आप अगले स्टेप में जा सकते हैं अगर आप दंडासन में बैठ पा रहे हैं। सेकंड वन, हमको प्रैक्टिस करनी है अपने बेबी क्रेडल पोज की, ठीक है। तो बेबी क्रेडल पोज के लिए क्या करना है, आपको अपने दाएं पैर को अपने घुटने से बैंड करना है और इस तरीके से आपको अपने बेबी कार्डल पोज की प्रैक्टिस करनी है। तो कार्डल पोज के लिए आपको इस तरीके से मूव करना है। तो ये आपके हिप ओपनिंग के लिए काफ़ी अच्छा है, क्योंकि इस आसन के अभ्यास में हम लोग अपने हिप की फ्लेक्सिबिलिटी को भी यूज़ करते हैं। तो ये आसन आपके हिप की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने में हेल्प करेगा और साथ ही साथ आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं अपने कंपास पोज की। तो आपको कंपास पोज की प्रैक्टिस करके अपने हिप और हैमस्ट्रिंग मसल्स को अच्छे से स्ट्रेच कर लेना है। दोनों ही तरफ से करेंगे क्योंकि इस आसन का अभ्यास हमें दोनों तरफ से करना होता है। तो इस तरीके से आपको प्रैक्टिस करनी है पहले अपने कार्डल पोज की, बेबी कार्डल पोज की, और उसके बाद अपने कंपास पोज की प्रैक्टिस करनी है, आपको अच्छे से स्ट्रेच करना है। तो इनकी प्रैक्टिस करने के बाद नेक्स्ट हम लोग, क्योंकि ये जो दोनों आसन थे ये आपकी हिप की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने के लिए थे, अब थोड़ा सा स्ट्रेंथनिंग के लिए हम लोग देखिए कौन सी प्री प्रैक्टिस करेंगे। स्ट्रेंथनिंग के लिए हमको प्रैक्टिस करनी है अपने दंडासना लिफ्ट की। तो आपको अपने दोनों हाथों की सपोर्ट से अपने हिप्स को अप करके आपको इस आसन की प्रैक्टिस करनी है। आप चाहें तो इस तरीके से अप एंड डाउन करके वन टू थ्री फोर फाइव तक काउंट कीजिए, down one two three four five तक काउंट कीजिए, फिर डाउन। तो इससे आपको हेल्प मिलेगी आपकी कोर की स्ट्रेंथ को इंप्रूव करने में, हैंड्स की स्ट्रेंथ को इंप्रूव करने में, थाइस की स्ट्रेंथ को इंप्रूव करने में। तो आपको ये सारी प्री प्रैक्टिसेस, प्री आसनास अच्छे से प्रैक्टिस कर लेने हैं, उसके बाद ही आप अपने एक हस्त भुजासन की तरफ चलेंगे, ठीक है। तो ये सारी प्रैक्टिस करने के बाद अब हम चलते हैं अपने एक हस्त भुजासन की तरफ, ठीक है। तो चलिए एक हस्त भुजासन के लिए सबसे पहले हमको प्रैक्टिस करनी है हमारी ब्लॉक्स के साथ, ठीक है, क्योंकि जिन लोगों की कोर स्ट्रेंथ कम है उन लोगों के लिए ब्लॉक्स के साथ प्रैक्टिस करना थोड़ा इजी रहता है, तो इसलिए पहले हम ब्लॉक्स के साथ प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। आप ब्लॉक्स के साथ जो है दंडासना लिफ्ट की भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप चाहे तो एक पैर के साथ कर सकते हैं, एक पैर डाउन करके दूसरी तरफ से। तो ये काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस है आपकी। आप देखिए कोर अच्छे से एंगेज होती है, थाई मसल्स अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, आपके आर्म्स की, आपकी रिस्ट की स्ट्रेंथ इंप्रूव होती है, ठीक है। अब नेक्स्ट जो हमारा स्टेप है वो अपने दाएं पैर को अपने घुटने से बेंड करेंगे दंडासन में बैठने के बाद, और अपने दाएं पैर को ऊपर उठाएंगे और अपने के जो दाएं पैर की जो हैमस्ट्रिंग मसल है उसको अपनी आर्म पिट पर, अपनी ट्राइसेप्स पर रखेंगे इस तरीके से यहाँ पर। और ट्राई कीजिए कि आप अपने शोल्डर के ऊपर तक रख पाए। अगर आपकी हिप की स्ट्रेचिंग अच्छी है तो अपने शोल्डर के ऊपर रखिए। आप जितना ऊपर रखेंगे उतना आपके लिए इजी रहेगा इस आसन का अभ्यास, ठीक है। तो जिनकी फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी है हिप की तो वो अपने शोल्डर के ऊपर तक रखने का ट्राई कर सकते हैं, अदरवाइज एटलीस्ट अपनी आर्म पिट पर यहाँ पर आप रखने का ट्राई कीजिए, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से आपको रखना है और दोनों ब्लॉक्स की मदद से आपको जो है अपने हिप्स को अप कर लेना है। पहले इस तरीके से प्रैक्टिस करेंगे और यहाँ पर आपको एटलीस्ट 10 से 15 सेकंड की होल्डिंग टाइमिंग की प्रैक्टिस करनी है पहले।
धीरे से डाउन। आप चाहें तो अगर आप इस तरीके से लिफ्ट नहीं कर पा रहे हैं तो आप दोनों ब्लॉक्स को थोड़ा हाई कर सकते हैं, इस तरीके से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। वापस आने के लिए एल्बोज को बैंड करेंगे, धीरे से डाउन। तो पहले आपको दोनों पैरों से इस तरीके से प्रैक्टिस करनी है, केवल अपने हिप्स को लिफ्ट करना है, जिससे कि आपके हिप अच्छे से स्ट्रेच हो जाएं, ठीक है ना, और आपकी कोर की और हैंड्स की स्ट्रेंथ इंप्रूव हो जाए। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप, जब आप इस तरीके से प्रैक्टिस करके 10 से 15 सेकंड की होल्डिंग टाइमिंग आप सब लोगों की आने लगती है, फिर हम चलेंगे अगले स्टेप की तरफ। तो आपको अपने पैर को बैंड करना है, फिर से अपोजिट लेग से करेंगे, ठीक है ना, अपने आर्मपिट पर या फिर अपने शोल्डर के ऊपर, दोनों ब्लॉक्स का सपोर्ट लेंगे, धीरे से लिफ्ट करेंगे अपने हिप को और धीरे धीरे आपको अपने दाएं पैर को भी ऊपर उठाना है इस तरीके से। और बैक को जो है बहुत ज़्यादा आपको हंच नहीं करना है, ठीक है। आपको उठा, ऊपर उठाने के बाद सामने की तरफ देखेंगे, कोर को अच्छे से एंगेज करेंगे। अगर आप कोर को एंगेज करेंगे तो आप और ज़्यादा लिफ्ट कर पाएंगे। वापस आने के लिए धीरे से डाउन। तो इस तरीके से ब्लॉक्स के साथ आपको प्रैक्टिस करनी है। तो देखिए सेकंड स्टेप हमने आपको बताया आपको किस तरीके से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। अब जब आप प्रॉपरली प्रैक्टिस करना सीख जाते हैं, ब्लॉक्स के साथ अपनी लेग्स आपकी लिफ्ट होने लगती है, तब आप चलेंगे इस आसन के अभ्यास में विदाउट ब्लॉक्स, ठीक है, क्योंकि जब आप विदाउट ब्लॉक्स करेंगे तो आपकी कोर और अच्छे से यूज होगी। तो ये जो आसन है ये आपकी हिप्स की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाने में हेल्प करता है, आपके शोल्डर्स की स्ट्रेंथ, आपके हैंड्स की स्ट्रेंथ बढ़ाने में हेल्प करता है, आपकी कोर की स्ट्रेंथ, आपकी थाइस की स्ट्रेंथ बढ़ाने में हेल्प करता है, आपके फोकस, आपके कंसंट्रेशन को इंप्रूव करता है, आपकी इनर पावर को बढ़ाता है, ठीक है ना, आपके बैक की स्ट्रेंथ को इंप्रूव करता है, बैक के पोस्चर को इंप्रूव करता है, और साथ ही साथ इस आसन का जो लगातार अभ्यास है वो आपके इंटरनल ऑर्गन्स को स्टिमुलेट करने में हेल्प करता है, जिससे कि आपका डाइजेशन अच्छा होता है। आप लोगों को डाइजेशन से रिलेटेड समस्याओं को नहीं फेस करना पड़ता है अगर आप अच्छे से इस आसन का अभ्यास प्रतिदिन करते हैं तो। और साथ ही साथ ये आसन जो है आपके मणिपुर चक्र के एक्टिवेशन में हेल्प करता है, क्योंकि आपकी कोर मसल यूज होती है तो आपके मणिपुर चक्र के एक्टिवेशन में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। आपकी बॉडी के अंदर प्राणा के सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है, जिससे कि आपका एनर्जी लेवल हमेशा अच्छा रहता है। आप बहुत ज़्यादा लो फील नहीं करेंगे, आप हमेशा एनर्जेटिक फील करेंगे अगर आप प्रतिदिन इस आसन का अभ्यास करते हैं तो। तो देखिए अगला स्टेप, जो सेम स्टेप्स हमने ब्लॉक के साथ किए थे वही सेम स्टेप्स हम अभी पहले विदाउट ब्लॉक करेंगे। तो दाएं पैर को अपने घुटने से बैंड करेंगे और दाएं पैर की हैमस्ट्रिंग मसल पर अपने बाएं हाथ की जो आर्मपिट है उसको रखेंगे, या फिर अपने दाएं पैर की जो घुटना है उसको अपने शोल्डर के ऊपर रखेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर की तरफ। दोनों हाथों की सपोर्ट से पहले केवल अपने हिप के ऊपर उठा के प्रैक्टिस करेंगे, पैर को नीचे यहाँ पर भी 10 से 15 सेकंड या 20 सेकंड तक की होल्डिंग टाइमिंग आपको लेनी है। गुट कोहनियों को बिल्कुल सीधा रखिए, कोर को अच्छे से एंगेज कीजिए, थोड़ा सा और लिफ्ट करेंगे हिप को ऊपर की तरफ। बहुत बढ़िया। पैर को धीरे धीरे थोड़ा ऊपर करेंगे, डाउन करेंगे, अप करेंगे, फिर डाउन करेंगे। तो इस तरीके से थोड़ा सा होल्ड कीजिए, फिर डाउन कीजिए। तो यहाँ धीरे धीरे आपको जो है अपनी कोर की स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, अपने पैर को धीरे धीरे अप करके दो से तीन सेकेंड होल्ड करेंगे, फिर डाउन, दो से तीन सेकेंड होल्ड करेंगे, फिर धीरे से डाउन। ठीक है, ब्रीथिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसका अभ्यास कर रहे हैं तो ट्राई कीजिए कि आपकी ब्रीथिंग फास्ट ना हो। तो आपको बहुत जल्दी जल्दी नहीं करना है आसन का अभ्यास, बहुत ही धीरे धीरे आराम से अपनी ब्रीथिंग के साथ करना। अगर आपकी ब्रीथिंग स्लो रहती है तो आप एनर्जेटिक फील करेंगे, आप थकेंगे नहीं। अगर आप बहुत जल्दी जल्दी करेंगे तो आप जल्दी थक जाएंगे। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट जो स्टेप आता है फाइनल पोज किस तरीके से करना है। बाएं पैर को अपने घुटने से बैंड करेंगे और इस तरीके से अपने back of the knee part को अपने शोल्डर के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा या फिर अपनी आर्म पिट पर लेके आएंगे। दोनों हाथों को अपनी बॉडी के साइड से रखेंगे, धीरे से हिप को ऊपर उठाएंगे और अपने पैर को ऊपर उठाएंगे और सामने की तरफ देखिए, कोर को एंगेज कीजिए, ब्रीथिंग पर ध्यान, धीरे से वापस। तो इस तरीके से आप जो है फाइनल पोज की तरफ पहुंच जाएंगे धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो। तो देखिए इस आसन का अभ्यास आपको काफ़ी सारे एडवांस और जो आसन हैं उनके लिए प्रिपेयर करने में हेल्प करता है, क्योंकि काफ़ी सारे जो आर्म बैलेंसिंग पोजेज हैं उनमें आपकी कोर की स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छे से यूज़ होती है। अगर आप बात करते हैं कि कौन से आसनों के लिए प्रिपेयर करता है, तो ये आसन आपको अष्टवक्रासन के लिए बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर करता है। एक पाद कौंडिन्य आसन जो है उसके लिए प्रिपेयर करता है। जो और एडवांस आसन है उनकी प्रिपरेटरी प्रैक्टिस है ये आसन, और काफ़ी सारे एडवांस आसनों की ये जो है प्रिपरेटरी प्रैक्टिस है। तो अगर आपको अपनी प्रैक्टिस को और अच्छा बनाना है अपने एडवांस आसनों के लिए तो इस आसन का अभ्यास करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो स्टार्टिंग में आप जैसे कि बताया कि 10 से 15 सेकंड की होल्डिंग टाइमिंग रखिए इस आसन के अभ्यास में, फिर धीरे धीरे प्रैक्टिस की टाइमिंग को और थोड़ा इंप्रूव कीजिए जिससे कि आपकी कोर की स्ट्रेंथ और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आप को जो स्टेप्स बताए हैं उन स्टेप्स को फॉलो करके आप अच्छे से इस आसन का अभ्यास कर पाएंगे और आप अपने एक हस्तभुज आसन का अभ्यास करके अपने ज़्यादा से ज़्यादा लाभों को ले पाएंगे इस आसन से मिलने वाले, और साथ ही साथ अपनी कोर की मसल्स को और ज़्यादा स्ट्रांग बना पाएंगे। तो आप लोग कीजिए अपने एक हस्त भुजासन का अभ्यास। हम मिलते हैं आपसे अगले अभ्यास में एक नए आसन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।